हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Bulltrading में। दोस्तों, आज की वीडियो हम देखने वाले हैं कि आप sbi securities में डिलीवरी वाले स्टॉक्स को कैसे बाय कर सकते हैं और उन्हें portfolio में कैसे रख सकते हैं, ये सब कुछ हम लाइव देखने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये हम खरीदेंगे आज नेशनल प्लास्टिक इंडस्ट्रीज़ को आज हम देखने वाले हैं। दोस्तों ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये जस्ट फॉर एग्जांपल के लिए मैं दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों हमारी ये विंडो ओपन हो चुकी है। इसमें आप देखेंगे कि क्वांटिटी और प्राइस में दो कॉलम है, जिसमें एक में क्वांटिटी डालना है, एक में प्राइस डालना है। प्राइस हम दो तरीक़ों से कर सकते हैं, एक मार्केट प्राइस पे, एक लिमिट प्राइस पे। तो हम देखने वाले हैं। तो जैसे कि ये डिफ़ॉल्ट डिलीवरी पे ही सिलेक्ट रहता है, तो हमारा डिलीवरी सेक्टर है, यहाँ नीचे क्वांटिटी डालनी है, तो हम पाँच number quantity just for example के लिए डाल लेते हैं। एंड जो हमारा प्राइस है अभी मार्केट प्राइस पर सिलेक्ट है, तो जो भी मार्केट प्राइस होगा उस पर हमारा बाय हो जाएगा, हम अगर हम इस प्राइस पर बाय करते हैं। बट हम एक लिमिट प्राइस डालने वाले हैं, जैसे कि अभी फोर्टी एट रुपीज़ चल रहा है तो हम डाल देते हैं फोर्टी एट पॉइंट वन। अब प्राइस ये बढ़ चुका है, आप यहाँ देखेंगे धीरे धीरे प्राइस बढ़ रहा है, तो हम इसका प्राइस थोड़ा चेंज कर लेते हैं, फोर्टी एट पॉइंट वन अब टू हो गया है। तो चलिए हम टू रख देते हैं, जो भी प्राइस होगा वो हम इसलिए लिमिट प्राइस डाल रहे हैं। एंड अब देखते हैं हमारा कंफर्मेशन ऑर्डर के लिए पूछ रहा है, तो हमने कंफर्म कर दिया है। एंड हम गो टू ऑर्डर बुक में जाते हैं और यहाँ आप देखेंगे कि हमारा ऑर्डर ये पेंडिंग में दिखा रहा है। इस पर हम क्लिक करके देख रहे हैं तो फुल डिटेल हमारी यहाँ शो हो रही है। ये पेंडिंग में है, डिलीवरी में है, पाँच नंबर क्वांटिटी है, एल टी पी ए चल रहा है और जिस प्राइस पर हमने ऑर्डर लगाया फोर्टी एट पॉइंट टू पे लगाया है। ठीक है, लिमिट ऑर्डर है ये हमारा। यहाँ से आप कैंसिल कर सकते हैं, यहाँ दो ऑप्शन मिल रहे हैं आपको, एक दूसरा मॉडिफाई का, यहाँ से जाके आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपने ऑर्डर को बिफोर एग्जीक्यूटेड। अगर ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ है तो आप जाके इसे मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया तो आप यहाँ देखेंगे कि हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूटेड दिखा रहा है। तो अभी हम इसे मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे, तो ट्रेड में जाके हम चेक करते हैं। तो ट्रेड में हमारा ये दिखा रहा है किस प्राइस पर हमारा बाय हुआ है, सब कुछ यहाँ पूरी डिटेल आ जाएगी। तो यहाँ पाँच नंबर क्वांटिटी ए टी पी हमारा फोर्टी एट पॉइंट टू जिस पर हमने ऑर्डर लगाया था। इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ देखेंगे डिलीवरी बाय, बाय वाला है ये और क्वांटिटी है, ए टी पी है, सेम वही डिटेल एंड ट्रेडेड वैल्यू है कि कितनी वैल्यू, कितना अमाउंट हमारा लगा है। अगर आपको और भी क्वांटिटी बाय करनी है तो आप ऐड मोर से जाके और क्वांटिटी बाय कर सकते हैं। ठीक है, और अभी देखें तो टू डेज पोजीशन में जाके एक बार चेक कर लेते हैं अभी क्या पोजीशन चल रही है अप एंड डाउन्स की। तो आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे भी सेम सब कुछ दिखा रहा है, क्वांटिटी फाइव नंबर है हमारी और total P and L profit and loss यहाँ हमारा शो हो रहा है। तो टू डेज पोजीशन में हमारी प्रॉफिट एंड लॉस दिखाएगा आज के दिन।
बट जब ये सेटल हो जाएगी तो ये हमारे portfolio में आ जाएगा, क्योंकि ये शायद कल से हमारा ये दिखाने लगेगा अगर हम portfolio में देखेंगे। बट आज ये हमारी टू डेज पोजीशन में ही दिखाएगा क्योंकि हमने डिलीवरी में से बाई किया है, तो ये माइनस प्लस दिखाता रहेगा। तो ये बहुत ही आसान है बिल्कुल इसे बाय करना डिलीवरी में, बस खाली क्वांटिटी और हमें प्राइस डालना होता है। बट आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपके पास सफिशिएंट फंड अवेलेबल होना चाहिए जितनी क्वांटिटी आप बाय करना चाहते हैं, क्योंकि इसमें हमें लीवरेज नहीं मिलती। और अगर चाहते हैं कि आप अपनी पोजीशन को जो आपने बाय किया है आज ही एग्जिट होना चाहते हैं तो आप आज ही इसमें से एग्जिट हो सकते हैं। बस पे क्लिक करना और स्क्वायर ऑफ कर देना है अपनी पोजीशन को। तो बहुत ही आसान है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने किसी भी स्टॉक को डिलीवरी में बाय कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करना ना भूलें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।